Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So so, अभी हम सेमेस्टर फाइव के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारे लोगों को सेमेस्टर फाइव में जो है वो केटी लगी है, तो अगर आपको सेमेस्टर फाइव में केटी लगी है तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। और अगर आपको सेम फाइव में केटी नहीं लगी है तो जो भी आपके फ्रेंड्स होंगे जिनको सेमेस्टर फाइव में किसी भी सब्जेक्ट में केटी लगी होगी तो उन तक ये वीडियो शेयर करना ना भूले, because जितना आप इसको शेयर करेंगे उतना काफी ज्यादा लोगों को इसका बेनिफिट जो है मिल पाएगा। हम इसमें ये डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आपको सेमेस्टर फाइव में TYBCOM के किसी भी सब्जेक्ट में केटी लगी होगी तो अभी आपकी जो स्ट्रैटेजी होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, किस तरीके से हमको अभी प्रिपरेशंस करना है, आपको क्या-क्या चीजें इस चैनल के ऊपर मिलने वाली है, सारी चीजें हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शेयर करना ना भूले और अगर पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए, because ऐसे ही रिवीजन भरे वीडियोस आपको इस चैनल पे जो है वो मिलते रहते हैं। अब अगर हम सेमेस्टर फाइव की बात करें, सेमेस्टर सिक्स तो आपका काफी अच्छा गया होगा, बहुत सारे सेशंस मैंने आपको प्रोवाइड किए थे और उसके बेसिस पे काफी ज्यादा बच्चों ने उसके एडवांटेज भी लिए, काफी बच्चों ने अच्छे से पेपर लिखा है। तो अगर आपने वो सारे सेशंस अभी तक नहीं देखे होंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। सेम फाइव में अगर आपको किसी को भी केटी है तो ध्यान से सुनते रहे और लास्ट तक बने रहे। कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। सबसे पहली चीज, अब TYBCOM semester five financial accounting, cost accounting, economics, marketing और बाकी सारे जो अप्लाइड कंपोनेंट्स है आपके जो आपने लिए होंगे, इसमें अगर आपको केटी है तो अभी क्या करना है, because this is the month of April और अगर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल से जैसे उन्होंने डेट रखी थी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल, तो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल से अगर एग्जाम होगा और उसके लिए भी हम अगर सेम स्ट्रेटजी के बेस पे जाएंगे जैसे आपने सेम फाइव का पेपर दिया था वैसे ही अगर आप एग्जाम में फिर से जाओगे तो फिर से आपको केटी लग सकती है। तो सेम फाइव की जो केटी होगी तो उसको clear करने के लिए बहुत सारी चीजें हैं जिसके ऊपर हम फोकस करेंगे। मैं आपको क्या प्रोवाइड करने वाला हूं, किस तरीके से हम प्रिपरेशंस करेंगे। मैंने लास्ट वीडियो आपके लिए दिया था जिसमें मैंने एक What's App Group के बारे में बोला था, तो वो What's App Group का लिंक इस वीडियो के भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो अगर आपको सेम फाइव में किसी भी सब्जेक्ट में केटी है तो वो ग्रुप ज्वाइन करना ना भूले। उसमें हम बहुत सारी चीजें शेयर करते हैं, इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं और उस सारी चीजों का आपको कहीं ना कहीं आपकी केटी clear करने में जो है वो हेल्प होगा। सबसे पहली चीज, अब हमें हमारा टारगेट क्या होना चाहिए। हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि सेमेस्टर फाइव में हमको जो भी सब्जेक्ट में केटी है उसमें हमारा मेजर प्रायोरिटी ये होना चाहिए कि हमारा सब्जेक्ट कैसे clear हो। अभी हमको कोई भी स्कोरिंग के बारे में नहीं सोचना है, अभी हमको सबसे इंपॉर्टेंट यही सोचना है कि हमको पासिंग मार्क्स जो है वो मिनिमम जो पासिंग मार्क्स है वो कैसे मिले, उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। आप अगर डायरेक्टली उसी बेस पे एग्जाम में जाओगे जैसा आप सेम फाइव में गए थे तो आपको Clear करने में काफी ज्यादा दिक्कतें हो सकती है। तो जो सबसे पहले आपको सबसे पहले क्या करना है, से फॉर एग्जांपल हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग जो आपका पहला पेपर है उसके बारे में डिस्कस करते हैं, वैसे ही आप सारे सब्जेक्ट्स के बारे में भी करना और सारी चीजें मैं आपको इसमें भी प्रोवाइड करने ही वाला हूं। तो अगर आपको फाइनेंशियल अकाउंटिंग के सब्जेक्ट में केटी है, अगर आपको फाइनेंशियल अकाउंटिंग सब्जेक्ट समझ में नहीं आ रहा है तो क्या करना है, अभी लास्ट मोमेंट में क्या-क्या पढ़ना है, लास्ट ये दिनों में क्या-क्या चीजों के ऊपर फोकस करना है, बहुत सिंपल रास्ता बताता हूँ। सबसे पहले आपके पास क्वेश्चन पेपर होना चाहिए, जो आपने सेम फाइव का एग्जाम दिया था वो क्वेश्चन पेपर आप जमा करें, वो क्वेश्चन पेपर आपके पास होना ही चाहिए। अगर आपके पास वो क्वेश्चन पेपर नहीं है तो मैं दूसरा रास्ता आपको बताता हूँ। आपको प्ले स्टोर में जाना है, last minute revision with RSM का ऐप डाउनलोड करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहां पे जाइए, मैं सारे पेपर्स वहां पे अपलोड करने वाला हूं, तो सारी चीजें आपको वहां पे स्टडी मटेरियल वगैरह मिलने वाली है, फ्री में मिलने वाला है, कोई भी चार्जेस नहीं है, सब कुछ फ्री है। उस ऐप में पीडीएफ शेयर करते रहता हूं मैं, तो आप वहां पे जाइए, वहां पे आपको सभी कुछ चीजें सिस्टमैटिक बेसिस पे मिलते रहेगी। तो अगर हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बात करें तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको क्वेश्चन पेपर लेना है। क्वेश्चन पेपर लेने के बाद उसमें आपके ऑब्जेक्टिव्स होंगे, सारे ऑब्जेक्टिव्स देखने हैं, आंसर्स वगैरह सारे मैं आपको वीडियो फॉर्मेट में अभी इसके ये सेशंस के बाद सारे आपको वीडियोस जो है वो मिलने ही वाले हैं। फाइनेंशियल अकाउंटिंग हो, कॉस्ट अकाउंटिंग हो, तो वो तो आपको मिलते ही रहेंगे, लेकिन आपको सबसे पहले ऑब्जेक्टिव्स के आंसर्स जो आपके पास होंगे वो देखने हैं। आ, उसके साथ थियरी क्वेश्चंस जो आपको पिछले पेपर में पूछे गए हैं उसके बारे में थोड़ा सा क्वेश्चंस को एनालाइज करिए, क्वेश्चंस को नोट डाउन करिए, उसके बारे में पढ़ना स्टार्ट करें। फिर जितने भी क्वेश्चंस आए थे आपके क्वेश्चन पेपर में उन सारे क्वेश्चंस का आंसर हम साथ में सॉल्व करने वाले हैं। मैं आपको वीडियो उसके प्रोवाइड करने वाला हूँ, सारे वीडियोस आपको चैनल पे मिलने ही वाले हैं, तो सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलिए ताकि आपको ये नोटिफिकेशन जो है वो टाइम टू टाइम बेसिस पे जो है वो मिलते रहेंगे। तो आपको जितने भी पेपर में क्वेश्चंस आए थे सारे क्वेश्चंस को हम क्या करने वाले हैं, हम सॉल्व करने वाले हैं। तो we will be solving all the questions which was asked in semester five previous year paper, जो आपने दिया था लेकिन due to some और द अदर रीजंस आपका वो केटी clear नहीं हुआ, आपका जो एग्जाम दिया था उसमें आपको केटी लग गई, मतलब आप फेल हो गए। तो उस पेपर को हम लोग पहले सॉल्व करेंगे और उसके बाद वो होने के बाद आपको क्या-क्या चीजों के ऊपर फोकस करना है वो मैं आपको आने वाले टाइम में बताते रहूंगा। लेकिन आपको सबसे पहले दो चीजें करनी है। नंबर वन, What's App Group जो है वो ज्वाइन करना है और नंबर सेकेंड आपको प्ले स्टोर पे जाके last minute revision with RSM का ऐप जो है वो डाउनलोड करना है। आपको जिस किसी सब्जेक्ट में केटी रहेगा, सबसे पहले क्वेश्चन पेपर को आपके पास होना चाहिए। क्वेश्चन पेपर नहीं होगा तो आप अपने कॉलेज के लाइब्रेरी में से लेके आइए, वहां पे भी अगर नहीं है तो मैं आपको ऐप के अंदर प्रोवाइड करने वाला हूं, वहां से भी आप लोग ले सकते हैं। वो सारे क्वेश्चंस के आंसर्स वीडियो फॉर्मेट में आपको मिलने वाले हैं और उसके बेसिस पे आपकी सारी चीजें जो है वो रिवाइज जो है वो होने वाली है। What's App Group ज्वाइन करने का मुझे किसी ने कमेंट किया था, What's App Group में क्या मिलेगा। देखो सबसे सिंपल चीज है, What's App Group में हम लोग हर दिन के टारगेट्स रखते हैं, हर एक एक दो दो दिन में मैं आपको कुछ लिंक्स शेयर करते रहता हूँ, कुछ वीडियो शेयर करते रहता हूँ और उसके बेसिस पे आपका जो प्रिपरेशन है स्लोली एंड स्टडी वे पे बढ़ते रहेगा। Because जब तक आप खुद ये सारी चीजें नहीं करोगे तब तक आप केटी clear करने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स आपको हो सकती है। तो we need to focus on all this parameters और इन सारी चीजों के अगर आप ऊपर फोकस करोगे तो मैं आपको गारंटी देता हूं आपकी इजीली केटी clear हो जाएगी। केटी clear हो, होने तो वाली ही है, लेकिन अच्छे मार्क्स के साथ आपकी केटी जो है वो clear होने वाली है। तो हमारा पहला प्रायोरिटी ये रहने वाला है कि हमको मिनिमम पासिंग मार्क्स कैसे मिले और उसके बाद फिर हम स्कोर के बारे में भी डिस्कस कर सकते हैं। तो जल्दी जल्दी ये वीडियो को अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और जो जो चीजें मैंने आपको बताई है वो फॉलो करें, ऐप डाउनलोड करें, What's App Group डाउन पे ज्वाइन हो जाए ताकि हम ये सारी चीजों से एक दूसरे से जुड़े रहे और आपकी केटी जो है वो clear हो पाए। Thank you very much from this session, bye bye.